अस्सलाम वालेकुम, मैं Muhammad Aurangzaib Khan, आपका कंप्यूटर टीचर, आपको web designing के सेकंड लेक्चर में welcome करता हूं। हमने जैसे कि फ़र्स्ट लेक्चर में पढ़ा कि एडिटर क्या है और कोडिंग किस तरह की जाती है, कहाँ कौन से एडिटर्स हैं जहाँ पे हम कोडिंग करते हैं, और जो web designing का फ्रंट एंड और बैक एंड कौन सा होता है। तो लेक्चर को शुरू करते हैं। उसमें हम सबसे पहले प्रीवियस लेक्चर को रिवाइज़ करते हैं कि हमने पहले लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा। तो web designing के फर्स्ट, फर्स्ट लेक्चर में हमने पढ़ा कि एंगल ब्रैकेट्स कौन सी होती हैं। आपको पता होगा कि ये मैथ की इक्वेशंस में, मैथ के सब्जेक्ट में लेस देन और ग्रेटर देन एंगल ब्रैकेट्स कहलाती हैं, और जो ये एंगल ब्रैकेट्स, ब्रैकेट्स के दरमियान में एच टी एम एल लिखा हुआ है, ये ओपनिंग टैग, स्टार्टिंग टैग कहलाता है, और जिसके साथ बैक फॉरवर्ड स्लैश लगी होती है उसको क्लोजिंग टैग, एंडिंग टैग कहते हैं। और जो web designing के, ए, web designing है ये फ्रंट एंड है, ठीक है, और H T M L, H T M L five, Adobe Photoshop, C S S, C S S three इसमें शामिल होंगे। और जो बैक एंड पे आएगा वो web development, JavaScript, P H P और डी एच टी एम एल और एस क्यू एल, ठीक है, शामिल रहेंगे। तो आज का जो लेक्चर है उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि जो एच टी एम एल है किस तरह वर्क करता है, और एच टी एम एल को यूज़ करते हुए हम कोडिंग कैसे करते हैं, और H T M L stand for क्या है, ठीक है। तो हम इसमें थोड़ा सा, थोड़ा सा एक कोड लिखेंगे, उसमें हम छो-, जानेंगे कि हम website कैसे बनाते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम शुरू करेंगे एच टी एम एल से। H T M L stands for, H T M L आपको पता होगा कि, कि किस चीज़ का मुखफ़्फ़ है, hyper text markup language, hyper text markup language इसका मुखफ़्फ़ है। अब हम इसमें पढ़ेंगे एच टी एम एल में कौन-कौन से टैग आते हैं जिसके ज़रिए हम कोडिंग करेंगे, जिसमें हम कोड करते हुए website डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। फर्स्ट आता है हमारे पास H T M L opening tag और क्लोजिंग टैग, ठीक है, हम इकट्ठे लिखेंगे।
नेक्स्ट हमारे पास इसमें आ जाता है हेडर, जिसको हेड कहते हैं, ठीक है। ये मैं आपको क्लियर समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। नेक्स्ट हमारे पास आता है हेडर के अंदर हम लिखेंगे टाइटल को, ठीक है, क्योंकि हेडर के हेडर के अंदर टाइटल आता है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं टाइटल, ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग साथ लिखेंगे। एक बात याद रहे कि जो भी हम टैग लिखेंगे उसका ओपनिंग टैग जो होगा उसके साथ क्लोजिंग टैग जो है वो लाजमी है। अगर आप ओपनिंग टैग लिखते हैं, क्लोजिंग टैग नहीं डालते, उसकी वजह से भी कोड जो है वो रन नहीं करेगा। तो आपने इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है अपने कोडिंग के दौरान, ठीक है। एक एक कोटेशन का भी ध्यान रखना है, एक एक जो इन्वर्टेड कोमाज हैं उसका भी ध्यान रखना है कि आपके किसी भी कोमे की वजह से जो कोड है उसमें कोई मिस्टेक ना हो। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है बॉडी। बॉडी टैग जो होता है वो नहायत ही इम्पोर्टेंट टैग है, इसके बगैर कोई भी जो website है वो रन नहीं करती। अब हम इसको शुरू करते हैं, ठीक है। आपको पता चल गया हमारे पास एच टी एम एल है, हेडर है, टाइ, टाइटल है, उसके बाद बॉडी है। अब मैं आपको एक बता दूं बात कि हमने जितनी भी कोडिंग करनी है वो हमने एच टी एम एल के अंदर रहते हुए करनी है, क्योंकि हमारे पास ये फ्रंट एंड है, ठीक है। अब हम टाइटल में लिख लेते हैं फॉर एग्जांपल, ठीक है, एग्जांपल के तौर पर आपको समझाने के लिए कि टाइटल हम देते हैं बेसिक का, B A S I C, basic H T M L, ठीक है, बेसिक एच टी एम एल। तो नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है यहाँ पे बॉडी, ठीक है, आपको दिखाने के लिए W E L C O M E, welcome, ठीक है। आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा कि हमने टाइटल में लिखा बी कैपिटल है, ए कैपिटल है, एस स्मॉल है, आई सी, ठीक है, बेसिक एच टी एम एल, ठीक है, टाइटल में हमने लिखा और बॉडी में लिखा वेलकम, ठीक है। अब हमने इसको क्या करना है कि हमने इसको देखना है कि ये रन कैसे करेगा, ठीक है। उससे रन, इस रन करने से पहले मैं सबसे पहले ऊपर से ही जो आपको मैंने बताया इसको मैं रेस कर लेता हूँ ताकि हमारा जो प्रोग्राम है, जो हमारा कोड है वो सही तरह रन करे। तो अब हमने यहाँ पे देखें एक छोटा सा कोड लिखा, अब इसको हम रन करते हैं। हम सबसे पहले इसको सेव करने के लिए कंट्रोल एस करेंगे। एक बात याद रहे कि जब भी हमने कोई टेक्स्ट जो है एडिट करना है या कोई भी कोड एडिट करना है, लिखना है, राइट करना है, तो उसको हमने सेव लाजमी करना है जब भी लिखेंगे। बेशक आप एक इन्वर्टेड कोमा ही क्यों ना लगाएं, ठीक है। और कोई भी जो आप फाइल लिख रहे हैं, ठीक है, आपने उसको सेव करने के लिए एच टी एम एल का लाजमी टैग लगाना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं ये पहली वेबसाइट का जो है पेज बना रहा हूँ, तो इसके लिए हम लिखेंगे index dot H T M L, ठीक है। इसको मैं सेव करने के लिए डेस्कटॉप चूज़ करूँगा, डेस्कटॉप पे सेव करूँगा तो ये देखें ऑलरेडी कह रहा है कि यहाँ पे मेरे पास सेव है, तो इसको हम इंडेक्स यहाँ पे, पे नंबर देते हैं टू, ठीक है, इंडेक्स टू हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि मेरे पास पहले एक पेज सेव था। तो अब मैं इसको रन करके दिखाता हूँ कि हमारे पास ये क्या चीज़ आई, आपको ताकि पता चले कि क्या है। तो आप ज़रा गौर फरमाएँ कि यहाँ पे देखें बेसिक, बी कैपिटल है, ए कैपिटल है, एस स्मॉल है, आई स्मॉल है, सी स्मॉल है और एच कैपिटल है, टी स्मॉल है, एम कैपिटल है और एल बी कैपिटल है, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया टाइटल, ठीक है। किसी भी वेबसाइट का जो ऊपर शो होता है वो होता है टाइटल, और नीचे जो हमारे पास ये लिखा हुआ आ रहा है ये बॉडी के अंदर है कि हमने ये अंदर बॉडी के राइट किया है, जो हमारे पास ये पेज ब्लैंक नज़र आ रहा है, ठीक है। ये हमने लिखा वेलकम, जिसमें डब्ल्यू कैपिटल है, स्मॉल ई है और एल भी स्मॉल है, सी कैपिटल है, ओ कैपिटल है, एम ई स्मॉल है, ठीक है। अब हमारे पास कोई क्लाइंट आता है, वो हमें कहता है कि जो टाइटल में आपने लिखा है बेसिक एच टी एम एल, ठीक है, ये मुझे अच्छा नहीं लगा कि बी कैपिटल है, ए कैपिटल है, एस स्मॉल है, तो लिहाजा इसमें चेंजिंग कर दी जाए। और कोई क्लाइंट कह, कहता है कि जो वेलकम आपने लिखा है ये भी हमें अच्छा नहीं लगा, इसमें भी चेंजिंग की जाए, तो हम इसके लिए क्या करेंगे, ठीक है। अब आप देखें ज़रा, हम इसको चेंज ऐसे करेंगे। हम सबसे पहले इंडेक्स जो हमारे पास ये फाइल है इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसके करेंगे ओपन विद नोटपैड, ठीक है। नोटपैड पे गए, नोटपैड करने के बाद ये देखें हमारे पास लिखा है बेसिक, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, बेसिक का हमने बी कैपिटल रहने दिया, ए स्मॉल कर दिया, यहाँ पे एच टी एम एल है तो हमने इसके जो तमाम अल्फ़ाबेट्स थे इसको हमने अपर केस में कर दिए, ठीक है। और हमारे पास ये वेलकम था, हमने इसको स्मॉल कर दिया, ठीक है, वेलकम टू माय चैनल, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। और अब इसको हम क्या करते हैं, कंट्रोल एस, ठीक है। लाजमी जब भी कोड लिखें तो कंट्रोल एस ज़रूर करना है ताकि सेव हो जाए, नहीं तो वर्क नहीं करेगा कोड, ठीक है। अब हम इसको दोबारा ओपन करते हैं, ये देखें अब मैंने दोबारा इसको ओपन किया तो हमारे पास चेंज हो गया टाइटल, बी कैपिटल है, एस स्मॉल है, एस स्मॉल है, आई भी स्मॉल है, सी स्मॉल है, बाकी सारे कैपिटल हैं। बेसिक एच टी एम एल और वेलकम टू माय चैनल यहाँ लिखा आ गया। अब हम क्या करते हैं, इसको दोबारा फिर कुछ चेंजिंग करते हैं ताकि आपको क्लियरली नज़र आए, ठीक है। ये हमारा टैग है, हम इसको क्या करते हैं, एच टी एम एल को रेस कर लेते हैं बेसिक, लेक्चर, ठीक है। इसको फिर कंट्रोल एस करते हैं, सेव करके फ़ाइल को रीलोड करते हैं। रीलोड करने के बाद देखें बेसिक लेक्चर हो गया यहाँ पे, ठीक है, ये चेंजिंग आ गई। तो ये आपको बताने का सिर्फ मकसद ये था कि ताकि आपको ये समझ में आए बात कि ये कैसे वर्क कर रहा है, कैसे ये काम करेगा, ताकि आपको किसी भी तरीके की मुश्किल पेश ना आए। तो अब हम नेक्स्ट क्या करते हैं, हमारे पास ये देखें ओपनिंग टैग है। ओपनिंग टैग में हम जो भी लिखेंगे उसको हम क्या कहेंगे, एट्रीब्यूट, ठीक है, आपने याद रखना है, जो भी हम लिखेंगे उसको क्या कहेंगे, एट्रीब्यूट। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसका बैकग्राउंड जो कलर है उसको उसको चेंज कर दूँ, कोई भी बैकग्राउंड का कलर रख दूँ, ठीक है। इसको क्या करेंगे, बी जी, ठीक है, मतलब बैकग्राउंड कलर, ठीक है, बी जी लिख के आगे लिखेंगे सी ओ एल ओ आर, ठीक है, कलर लिख दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू, उसके बाद हम क्या करेंगे, इन्वर्टेड कोमा, ठीक है, इन्वर्टेड कोमा। अब हमने कलर चूज़ करना है, मैं चाहता हूँ कि मैं स्काई ब्लू रखूँ, फॉर एग्जांपल एस के, ठीक है, S K Y B L U E, ठीक है, ब्लू, ठीक है। उसके बाद अगर देखें, अगर मैं आपको एक छोटी सी चीज़ दिखाऊं, मैंने इसके अंदर इन्वर्टेड कोमा नहीं लगाया, ठीक है। अब इसमें मैं इन्वर्टेड कोमा लगाऊंगा तो ये वर्क करेगा, अदरवाइज़ वर्क नहीं करता। तो अब ये देखें, अगर मैं इसको ये रीलोड करता हूँ तो हमारे पास जो कलर है वो चेंज हो गया, ठीक है, आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब मैं नेक्स्ट एक और छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे हमने स्काई ब्लू किया, अब इसको हम ब्लू कर देते हैं, ठीक है, ब्लू करके सेव करते हैं, देखें, ठीक है, ये ब्लू हो गया। और अब हम इसको नेक्स्ट क्या करते हैं, ब्लू के बजाय हम करते हैं पिंक, ठीक है। तो पिंक हमने किया, तो अब देखें ज़रा पेज जो है कैसा हो गया, ये देखें, ठीक है। आपको ये इतनी बात जो है वो समझ में आ गई होगी मेरी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का मेरा लेक्चर जो है वो समझ में आया होगा। तो आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का जो आइकॉन नज़र आ रहा है उसको प्रेस ज़रूर करें, ताकि आपको जितनी मेरी वीडियोस नहीं आएंगी वो आपको मिलती रहें और बा वक्त मिलें। तो आप जिस प्लेटफॉर्म से देख रहे हैं, स्नैक वीडियो, टिकटॉक, ठीक है, फेसबुक, यूट्यूब, कहीं पे भी आप देख रहे हैं, तो आप लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब, ठीक है, कमेंट लाजमी कीजिएगा। कमेंट करके आपने मुझे बताना है कि यह काम जो है वो कैसा लगा है, कैसा किया है, और आपने मुझे जो ये परफॉर्मेंस है, जो आप काम करेंगे, मुझे ज़रूर बताना है कमेंट करके, ठीक है, कि आपने कैसा किया। अगर समझ में नहीं आएगा आपने वो भी बताना है कि नहीं समझ में आया, ताकि मैं उसको और बेहतर करूँ। तो आपने मुझे काम जो है वो लाजमी चेक कराना है, ठीक है, किसी भी तरीके से काम रोज़ करना है, ठीक है, रूटीन के हिसाब से, ताकि आप अच्छे जो डेवलपर हैं, प्रोग्रामर हैं, वो बन जाएं। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट लेक्चर में, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।